नमस्कार, आप Livecities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। अब जबकि ये तय हो चुका है कि Bihar में जातियां गिनी जाएंगी, जातीय जनगणना कराई जाएंगी, जिसे लेकर सर्वदलीय बैठक भी कर लिया गया है, तो ऐसे में अब बीजेपी ने Nitish Kumar को एक सलाह दे डाली है। Sushil kumar modi ने Nitish Kumar को जातीय जनगणना कराने से पहले क्या नसीहत दी है, क्या सलाह दिया है और क्या कुछ कह रहे हैं वो सुनाएंगे। लेकिन उससे पहले आप ये समझ लीजिए कि बीजेपी इससे पहले तो जातीय जनगणना के खिलाफ थी Bihar में, लेकिन Nitish Kumar के आगे बीजेपी को कहीं ना कहीं झुकना पड़ा और सर्वदलीय बैठक का हिस्सा बनना पड़ा। अब उसके बाद जब यह तय हुआ कि Bihar में जातियों की गिनती होगी तो sushil modi क्या कह रहे हैं Nitish Kumar को, सुनिए।
मित्रों, मैं Bihar के मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar को इस बात के लिए धन्यवाद देना चाहूंगा कि कल राज्य मंत्रिपरिषद ने और जातीय जनगणना बनाने का औपचारिक फैसला लिया है। और मैं सरकार से यह भी आग्रह करूंगा कि bihar sarkar की टीम कर्नाटक और तेलंगाना भेजकर इस बात का अध्ययन कराए कि कर्नाटक और तेलंगाना में किस प्रकार से जातीय सर्वेक्षण कराया गया था, क्योंकि कर्नाटक में जो सर्वेक्षण हुआ सात वर्ष हो गए, लेकिन आज तक उसकी रिपोर्ट को सार्वजनिक नहीं किया जा सका है, क्योंकि बताया गया कि कुछ जातियों की संख्या काफी कम पाई गई और इस डर से कि वो जातियां नाराज न हो जाए, जनगणना के आंकड़ों को रोक दिया गया। तेलंगाना में समग्र कुटुंब सर्वे कराया गया। एक ही दिन में पूरी सरकारी मशीनरी ने घर घर जाकर पचहत्तर मुद्दों पर और सर्वेक्षण का काम पूरा किया था। उसी प्रकार जो भारत सरकार ने दो हज़ार ग्यारह में सोशियो इकोनॉमिक Caste Census कराया था, उसमें तैंतालीस लाख से ज्यादा जातियां पाई गई और एक करोड़ अठारह लाख से ज्यादा त्रुटियां पाई गई थी और परिणामतः भारत सरकार उसको रिलीज नहीं कर पाई। तो इन तमाम बातों का अध्ययन किया जाना चाहिए ताकि उन बातों से सबक लेकर हम अपने राज्य में जातीय जनगणना कराएं, ताकि कहीं किसी प्रकार की त्रुटि न रह जाए, कोई प्रकार की कठिनाई न रहे। धन्यवाद।
तो सुना आपने, sushil kumar modi सबसे पहले तो धन्यवाद कर रहे थे Nitish Kumar को और उसके बाद वो सलाह दे रहे हैं और दक्षिण भारत के कुछ राज्यों की गिनती करा रहे हैं, उनका नाम ले रहे हैं और बता रहे हैं कि वहां की तरह यहां भी Bihar में कोई गलती ना हो जाए, इसलिए थोड़ा ध्यान से इसे कराने की जरूरत है। Sushil kumar modi ने धन्यवाद कहते हुए सुझाव दिया, कहा है कि bihar sarkar को कर्नाटक और तेलंगाना टीम भेजकर अध्ययन कराना चाहिए कि इन दोनों राज्यों ने किस प्रकार जाति आधारित गणना कराई थी। साथ ही इस बात का भी अध्ययन कराना चाहिए कि दो हज़ार ग्यारह की सामाजिक आर्थिक जातीय जनगणना में क्या त्रुटियां पाई गई थी। केंद्र सरकार जाति के आंकड़ों को सार्वजनिक नहीं कर पाई। उन्होंने यह भी कहा कि इस अध्ययन को देखने की जरूरत है ताकि Bihar में गलतियां ना हो सके। और उन्होंने तेलंगाना कर्नाटक का जिक्र करते हुए कहा कि वहां पर आंकड़ों को इसलिए छुपाना पड़ा, पड़ गया था क्योंकि वहां कुछ जातियां ऐसी थी जिनकी संख्या बहुत कम थी और उन्हें इस बात का बुरा न लग जाए, इसलिए आंकड़ों को सरकारी तौर पर छुपा दिया गया था। अब ऐसे में Bihar में भी कहीं वही हालत ना हो जाए, इसे लेकर sushil kumar modi Nitish Kumar को सलाह दे रहे हैं। देखना है कि Nitish Kumar इनकी सलाह पर कितना अमल करते हैं। बने रहें Livecities के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।